अखंड सौभाग्य की प्राप्ति के लिए प्रत्येक वर्ष भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को हरतालिका तीज का व्रत रखा जाता है। इस बार यह व्रत कल यानी 6 सितंबर को रखा जाएगा। हरतालिका तीज का व्रत भगवान शंकर और माता पार्वती को समर्पित होता है। इस दिन महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र के लिए भगवान भोले और माता पार्वती से प्रार्थना भी करती हैं। हरतालिका तीज का व्रत केवल पति पत्नी के अखंड सौभाग्य का प्रतीक ही नहीं बल्कि धन प्राप्ति के लिए भी विशेष महत्व रखता है। हरतालिका तीज पर इस दिन ज्योतिष शास्त्र द्वारा बताए गए कुछ खास उपाय करने से धन की प्राप्ति भी होती है। तो चलिए इस रिपोर्ट में जानते हैं। अयोध्या के ज्योतिष पंडित कलगीराम बताते हैं कि हरतालिका तीज पर भगवान शंकर और माता पार्वती की पूजा आराधना करने से देवी लक्ष्मी भी प्रसन्न होती हैं। इस दिन भगवान शंकर और माता पार्वती के साथ माता लक्ष्मी की के सामने दस देसी घी के दीपक जलाने से माता लक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। साथ ही लक्ष्मी के चालीसा का भी पाठ करना चाहिए। इसके अलावा इस दिन माता लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए पूरे दिन कपूर जलाकर पूरे घर में इसकी रोशनी दिखाना चाहिए। कहा जाता है माता लक्ष्मी ऐसा करने से प्रसन्न भी होती हैं, साथ ही घर में सकारात्मकता भी आता है।